हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे और आपके अपने YouTube channel all in one में। तो मैं आपके लिए अपडेट लेके आया हूँ, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे, काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे स्टूडेंट्स के कि Answer Key कब आएगी, Answer Key कब आएगी, ठीक है। तो गाइज फाइनली Jkssb ने एक जो है नोटिस निकाल दिया Answer Key के रिगार्डिंग जो नोटिस है हम पूरा डिस्कस करेंगे। तो आप अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आप कोई भी पार्ट स्किप करोगे तो आप में कन्फ्यूज़न हो सकता है, ठीक है। तो उससे पहले जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर, और अगर कोई डाउट है या वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है गाइस। तो ये Jkssb ने नोटिस निकाला है, आज ही नोटिस निकाला है, अभी अभी निकाला है, ये 26 आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो ये Answer Key के, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे Answer Key के रिगार्डिंग नोटि-, नोटिस है, ठीक है। तो Jkssb यहाँ पे सब्जेक्ट में लिखते हैं कि ये जो है जो 17 से लेके 25 ऑफ अगस्त जो Health and Medical Education के लिए एग्ज़ाम हुआ था CBT, उसकी Answer Key वो रिलीज़ करने वाले हैं। वो कब रिलीज़ करेंगे गाइस? तो Answer Key है जो वो ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन से आ जाएगी, ठीक है। Answer Key आपकी जो है 27 से आ जाएगी और वो 29 तक की आपको दिखेगी गाइस। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 29 के बाद आप Answer Key नहीं देख पाओगे। आपको पूरा क्वेश्चन आ जाएगा, Question Paper आ जा-, आ जाएगा, वहाँ पे वो आपको पूरा बताया होगा कि आपने कौन सा टिक किया है, क्या किया है, ठीक है। आपको पूरा CBT का ये एक बेनिफिट है, आपको पूरा का पूरा वहाँ पे दिखने वाला है। तो गाइज़ आप ये वीडियो देखें ध्यान से, ठीक है। तो ये है आपका क्या है कि Jkssb बोल रहे हैं कि एक लिंक जो उनकी वेबसाइट है W W dot J K S S B dot N I C dot in, इस पे वो 3 दिन के लिए Answer Key अवेलेबल करवाएंगे, 27 से लेकर 28, 29, 3 दिन। और कैंडिडेट्स क्या कर सकते हैं गाइज, ये तो आपको Answer Key दिखेगी। और आपको अगर लगता है ना कोई कि आपका क्वेश्चन, मतलब कोई भी क्वेश्चन है जिसमें आपको लगता है कि इसका आंसर ये नहीं ये था, लगता नहीं है गाइज, आप श्योर हो, आपके पास डॉक्यूमेंट्री आपकी बुक पे लिखा हुआ है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, तो आप रिप्रेजेंटेशन भी सेंड कर सकते हो, ठीक है। तो आपको उसके लिए क्या करना है, डॉक्यूमेंट, अ, रिप्रेजेंटेशन वो भी 29 तक सबमिट होगी, ठीक है। आपको वो कर रहे हैं। पर गाइज आप टेंशन मत लें, आप परेशान ना होएं, हम उस पर भी एक वीडियो बता देंगे कि आपको अपनी कैसे Answer Key चेक करनी है, ठीक है, प्रॉपर हम बता देंगे। और हम आपको ये भी बता देंगे कि आपको रिप्रेजेंटेशन अगर सबमिट करनी है तो कैसे करनी है, ठीक है। आप टेंशन ले, नहीं लें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, परेशान नहीं होएं, ठीक है। तो ये Jkssb ने इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, ये ध्यान से आप सुनें। यहाँ पे Jkssb ने लिखा हुआ है कि आपको क्या करना पड़ेगा, रोल नंबर वहाँ पे इंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ इंटर करनी है, सेलेक्ट करनी है डेट ऑफ Examination और बैच टाइमिंग। जैसे आपका 2:30 बजे से 4:30 था, जब सुबह था 9 से 11 था, जो भी आपकी बैच टाइमिंग थी वो आपने स-, अ, सेलेक्ट करनी है वहाँ से। To view their response sheet, question and answer key, वहाँ से आपको पूरा अपना Question Paper आ जाएगा गाइज। ये काफ़ी आप मतलब <laughs> मैं बोलूँगा आप परेशान हो जाओगे कि ये क्या है, मतलब काफ़ी अच्छा है, CBT काफ़ी अच्छा रहता है, काफ़ी बंदों को आप में से पता होगा, मैं ऐसे बोल रहा हूँ थोड़ा एक्सेलरेट करके।
तो ये आ जाएगा आपका क्वेश्चन पेपर आपके सामने आ जाएगा। तो ये कल से होगा, हम बता देंगे, उस पर भी हम एक वीडियो बना देंगे। तो क्वेश्चन आपका जो होगा ना, जो आंसर आपका वो ग्रीन में हाईलाइट होगा, जो आपका राइट होगा। तो जो रॉन्ग होगा उसके लिए और कोई कलर होगा, ठीक है, यहाँ पे बताया नहीं है इन्होंने, पर हम बता देंगे आपको कल। तो ये होगा। तो आपको क्या करना है, अगर क्वेश्चन आपको रिप्रेजेंटेशन सबमिट करनी है, आपको लगता है कि मेरा ये आंसर नहीं है, सबको नहीं करनी है गाइज। अगर आपको लगता है कि मेरा ये नहीं है, लगता नहीं है, आप श्योर हो, मतलब आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है कि इस क्वेश्चन का आंसर मैंने ये टिक किया है पर उन्होंने राइट बताया है, ठीक है, ठीक है, तो आपको सबमिट करनी है रिप्रेजेंटेशन, ऐसे नहीं करनी है। तो ये आपका क्या है गाइज यहाँ पे, तो इन्होंने बताया हुआ है आपको क्या करना है, question enter question against a question in objection field. तो ऑब्जेक्शन वहाँ पे होगा, आपको क्वेश्चन नंबर वहाँ पे डालना, ठीक है, और फिर आपको ऐड बटन करना अगर आपको कोई और क्वेश्चन, मतलब एक से ज़्यादा के लिए आप रिप्रेजेंटेशन डाल सकते हो। तो ये अभी आपको इस चक्कर में नहीं पड़ना, इतना ज़्यादा परेशान नहीं होना, पर अगर आपको रिप्रेजेंटेशन डालनी होगी तो हम वो भी आपको कल जब Answer Key आएगी बता देंगे कैसे करना है। तो ऑब्जेक्शन सिर्फ आपको इंग्लिश में सबमिट करनी है। Objection can be raised against any against questions and their alternatives. और आप ऑब्जेक्शन जो है वो किसके क्वेश्चन के लिए रेज कर सकते हैं जो आपको मतलब लगता है जिसका आपके पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है इसका आंसर ये नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक बार ऑब्जेक्शन लगा दोगे ना वो एडिट नहीं होगी लेटर, तो आपको ध्यान से ऑब्जेक्शन फाइल करनी है, सबको नहीं करनी है गाइज, सब परेशान नहीं हुए, सबको नहीं करनी है। ये जिनको लगता है कि जिनको मतलब श्योर हैं जो कि मेरा आंसर ही उन्होंने ये राइट आंसर रखा और इसका ये है, ठीक है। और लास्ट ये है, once new objection can not be added later. Guys आप एक बार ऑब्जेक्शन सबमिट कर दोगे ना उसके बाद एडिट नहीं होंगी। तो गाइज ये थी आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट। तो इसमें मैंने बताया आपको कि Jkssb की जो Answer Key है वो आने वाली है, कल आने वाली है। हम उस पर भी एक वीडियो बता देंगे कि आपको कैसे Answer Key वो करनी है। पर उसके लिए आप वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कर दें, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you, have a nice time.